नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तैंतालीस वर्ष की महिला के हथेली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये नौकरी में है, सरकारी नौकरी में है, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं, थोड़ा स्वास्थ्य से परेशान है, तो ये जानना चाहती है कि इनका स्वास्थ्य इतना क्यों गड़बड़ रह रहा है। और किसी व्यक्ति को इन्होंने अपना हाथ दिखाया था तो इनकी जीवन रेखा बड़ी छोटी नजर आ रही है, तो ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स में है कि क्या है इस जीवन रेखा का शाब्दिक अर्थ और क्या इनकी आयु बहुत छोटी है। क्योंकि एक डर तो इंसान के दिमाग में आ ही जाता है ना अगर जीवन रेखा में कोई त्रुटि हो तो, क्योंकि जीवन रेखा का नाम जीवन रेखा ही इसलिए पड़ा है क्योंकि इससे जीवन का कोई ना कोई संबंध है। जीवन के संबंध के रूप में अगर मैं बात कर लूँ तो नेगेटिविटी फाइनेंशियल भी हो सकती है, मेंटल भी हो सकती है और स्ट्रेस भी हो सकता है और स्वास्थ्य में प्रॉब्लम्स भी आ सकती है, आयु में भी दिक्कत हो सकती है। तो जीवन रेखा का नाम जीवन रेखा ही इसलिए पड़ा है क्योंकि इसका जीवन से कोई ना कोई संबंध है। तो इसी बात को लेकर ये बहुत ज़्यादा चिंतित है और स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ी बहुत परेशानी परस्पर अड़तीस वर्ष की आयु के बाद चल रही है। हालांकि मेरा एक प्रश्न भी था इनसे कि अड़तीस वर्ष के बाद क्या स्टेटस है आपके स्वास्थ्य का, चूंकि मुझे कुछ चीज़ें दिखी तो डेफिनेटली आपकी जीवन रेखा में समस्या है, लेकिन आपको अभी इस वीडियो के बाद डर निकाल देना है माइंड से, समझिएगा मेरी बात। अगर ईश्वर ने आपकी आयु महज 45 वर्ष, 50 वर्ष, 55 या 60 ही लिखी है ना, तो आप उतना ही बचेंगे। पहले तो इस बात को आप दिमाग में बैठा लीजिए और ये डर मन से निकाल दीजिए कि जीवन रेखा छोटी है तो आप 45-50 ही बच पाएंगी या 60 ही बच पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। बहुत बड़ी बात बता रहा हूं। अगर किसी व्यक्ति की जीवन रेखा छोटी है तो ऐसा नहीं देखा गया है हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट केस में कि वो व्यक्ति 40 साल ही बचते हैं, समझिएगा। और अगर किसी व्यक्ति की जीवन रेखा बड़ी है तो ऐसा नहीं देखा गया है हंड्रेड परसेंट केस में कि वो व्यक्ति 70 साल ही बचते हैं। बहुत महत्वपूर्ण और बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूं। तो यहां पर इस बात को अपने दिमाग से निकाल दीजिए। मरने वाला जो कंडीशन है ना, आयु वाला जो स्थिति है जो दिमाग में आपके घर कर गया है, उसको निकाल के फेंक दीजिए। अब बात करते हैं लॉजिकल। हालांकि जीवन रेखा का क्या महत्व है, अगर जीवन रेखा मिट्टी है तो उसका क्या होगा, क्या मिट्टी है कि नहीं, कैसी है जीवन रेखा, किस प्रकार की है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर बात करेंगे। ठीक से समझने की जरूरत है। ये आपकी हो गई माइंड लाइन, ये हो गई आपकी लाइफ लाइन, यहाँ पर आके कंप्लीटली रुक गई है, डेफिनेटली ये रुकी हुई ही है। लेफ्ट हैंड पर भी इनका कुछ ऐसा ही स्थिति है, चूंकि इंडिपेंडेंट है, नौकरी में है, तो इनका राइट देखा जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं कि कंसेप्ट ये है, बहुत सा लोगों का मैंने हाथ देखा है कि अगर जीवन रेखा के इर्द गिर्द कोई मंगल रेखा हो या फिर सटी हुई भाग्य रेखा हो तो वो जीवन रेखा का कार्य कर लेती है। ऐसा इनके हाथ पर कुछ है नहीं, ऐसा इनके हाथ पर कुछ है नहीं, ऐसा कुछ दिक्कत मुझे, ऐसा कोई हाथ पर यह भी नहीं दिख रहा, तो ये भी नेगेटिविटी है क्योंकि मंगल रेखा भी हाथ पर नहीं है। पहली बात है कि मंगल रेखा भी हाथ पर नहीं है और भाग्य रेखा भी बड़ी दूर खड़ी है, तो क्या इनकी आयु इसके बाद रहेगी ही नहीं या फिर बहुत नेगेटिविटी आ जाएगी? देखिए थोड़ा स्वास्थ्य को लेके आप परेशान तो रहेंगी, थोड़ा स्वास्थ्य को लेके आप परेशान रहेंगी, इसमें कोई संदेह नहीं है, पहला। लेकिन आयु मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ समय के बाद ये अभी ये आयु जो है ना, ये लगभग आपकी ठीक से देख रहा हूं तो 40 तक ही है, अभी 43 इयर्स की आयु है। तो एक बहुत बड़ा प्रमाण मिल गया कि ये रेखा आपके जीवन रेखा का कार्य करना शुरू कर दिया है। और थोड़ा-थोड़ा अगर आप गौर करेंगी तो यहाँ पर आके ये मिल भी रही है, पूरी प्रॉपर नहीं मिली है लेकिन मिलने वाले स्थिति में है। बात समझिएगा कि इनकी जो जीवन रेखा ये अड़तीस उनचालीस के बाद कोई बहुत सार्थक नहीं थी, बहुत महत्वपूर्ण बात, जीवन रेखा अड़तीस उनचालीस के बाद कोई बहुत सार्थक थी नहीं। अब उसके बाद इनकी आयु चली है, तैंतालीस वर्ष तक इन्होंने बिताया है, तो डेफिनेटली ये रेखा जीवन रेखा का कार्य कर रही है, प्रमाण मिल गया। लेकिन ये एक बहुत बड़ी नेगेटिविटी है, बहुत बड़ी। तो अब यहाँ पर ये रेखा मिलने वाली स्थिति में है या फिर ये कह लो कि ये जीवन रेखा का कार्य कर रही है। कंसेप्ट है, मैंने बहुत हाथ देखा है, अगर जीवन रेखा किसी प्रकार टूटी हो और उसकी आयु उसके बाद भी आग, आगे बढ़ रही हो तो भाग्य रेखा जीवन रेखा का कार्य करती है। लेकिन कब तक करेगी ये बहुत श्योरिटी नहीं है, क्योंकि अगर आपका किसी भी, अगर आप प्लेन से सफ़र कर रहे हैं उसमें दो इंजन होते हैं, एक इमरजेंसी एक मेन। अगर मेन इंजन बंद हो जाए तो इमरजेंसी इंजन काम करता है। कभी कभार इमरजेंसी इंजन आपको डेस्टिनेशन पे पहुंचा देता है, कभी कभार इमरजेंसी इंजन भी फेल कर जाता है। तो चांसेस हैं इमरजेंसी इंजन जो कि आपका भाग्य रेखा जीवन रेखा कार्य कर रहा है वो आपको डेस्टिनेशन पे पहुंचा दे। अब इसके लिए और क्या कर सकते हैं अपन, तो अपने हाथ में एक उपाय है इसके लिए, इसके लिए रेमेडी किया जा सकता है डेफिनेटली, क्योंकि ये कार्य करना शुरू कर दिया, बस ईश्वर की आराधना करनी है। कुछ सर्टन उपाय है जो कि आपके हॉरोस्कोप जन्म कुंडली को देख के मैं बता दूंगा महादशा अंतर्दशा के हिसाब से, और संभावनाएं यही है कि आपको ये आपके डेस्टिनेशन पर 77-75 साल तक पहुंचा देगा। ठीक है, बाकी आप रेमेडी करके संतुष्ट हो जाइए और मन से अपनी नेगेटिविटी को दिखा सकते निकाल दीजिए, क्योंकि आपके हाथ में बस इतना ही है, आपके हाथ में बस इतना ही है। आराधना उपाय, ईश्वर की आराधना उपाय, ईश्वर पर भरोसा, ट्रस्ट, और सबसे महत्वपूर्ण बात है इसको दिमाग से निकालना। इसके अलावा आपके हाथ में कुछ नहीं, इस बात को दिमाग में रखिए। स्वास्थ्य का प्रॉपर केयर करिए, प्रॉपर ध्यान दीजिए, बात बाकी कोई समस्या कोई चिंता वाली बात नहीं है। इस टॉपिक को यहीं पर खत्म कर दीजिए, उपाय जो दूंगा वो कर लीजिए, बात बाकी बात खत्म हो गई यहीं पर। चलिए, ये तो हो गई बात। अब आगे अगर हम पॉजिटिविटी की बात कर लें तो एक ज़बरदस्त दिख रही है मुझे, यहाँ पर देख लो आप, भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है। तो भाग्य रेखा में तो कोई कमी नहीं है, भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है, ये तो मैं देख पा रहा हूँ, ये मैं समझ पा रहा हूँ। अगर मैं आगे विचार कर लूँ, सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, नौकरी तो मिलनी ही थी, गजब की सूर्य रेखा, बेहतरीन सूर्य रेखा। यहाँ से भी सूर्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है, बेहतरीन है, यहाँ से भी एक बढ़िया सा आपका ट्रायंगल बना है, क्या बात है। छत्तीस के बाद भी प्रॉपर्टी के योग बने थे तो डेफिनेटली जीवन पर प्रॉपर्टी का सुख मिलता है, नो डाउट। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो बुद्ध रेखा थोड़ी टूटी है, इसको हेल्थ लाइन भी कहते हैं, तो इसमें थोड़ी परेशानी आती है, इसमें आती है, ये मैं समझ पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ। तो आगे अगर मैं विचार कर लूँ और क्या चीज़ें आपके हाथ पर है, तो अगर आप ठीक से देखेंगे तो पॉजिटिविटी में लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में बचाव तो ये भी कराता है, जीवन पर तरक्की और प्रगति ये भी दिलाता है, तो इस बात में भी कोई डाउट नहीं है। तो आगे का जीवन भाग्य रेखा के हिसाब से बढ़िया है, और भाग्य का मतलब ही होता है कि आयु को दस बीस साल बढ़ा दे। भाग्य का अर्थ ही होता है जहां दस रुपये आने हैं वहां दो हज़ार आ जाए। भाग्य का अर्थ ही होता है लाइन में आप खड़े हैं, लेकिन लाइन में खड़े होने के बाद भी आपका काम प्रॉपरली और बहुत जल्दी हो गया, भाग्य का वो भी मतलब होता है। तो भाग्य का ये सब मतलब है, सब सावधिक अर्थ है। तो अभी अगर मैं आगे विचार कर लूँ और क्या चीज़ें हैं भाग्य के रिगार्डिंग अगर मैं बात कर लूँ तो बढ़िया है। अभी मैं जीवन रेखा के विश्लेषण को बता दिया हूँ, आगे हथेली के विश्लेषण में सब चीज़ को कवर कर दूंगा। तो ये माइंड रेखा, ये लाइफ लाइन, हाईली इंडिपेंडेंट, ऐसे जातक बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं। इंडिपेंडेंट तो अर्ली एज में बीस इक्कीस वर्ष के आयु में हो गए हैं। बाकी फिर ये रेखा जीवन रेखा का कार्य कर रही है, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत केसेस में देखा गया, यहाँ से भी एक मिलने वाली स्थिति में है। लग्जरियस लाइफ के प्रॉपर योग बने हैं, ये तो रहेगा। थोड़ा स्ट्रेस है नॉर्मल, लेकिन शुक्र बढ़िया है। शादी के बाद की भाग्योदय, हस्बैंड प्रॉपर केयर और सम्मान करने वाले। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग, शुक्र पर खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, शुक्र बढ़िया है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। नॉर्मल स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। शुक्र मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। गजब का थंब है, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, डिजायर्स के लाइन में बड़े अच्छा, बेहतरीन थंब है, तो व्यक्तित्व बहुत शानदार। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, समझदार है। बुध पे खड़ी रेखा है, फिंगर पर खड़ी रेखा है, इंसान दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति, टेक्निकली अच्छी धार्मिक आस्था है। सडन फिंगर लंबी है तो मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फ़र्स्ट फैलेंस तक है। कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल। अगर मैं आगे देख लूँ तो परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। बृहस्पति वरिया है तो वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करते हैं। माइंड रेखा अच्छी, दिमाग की तेज है। हृदय रेखा भी काफ़ी शानदार स्ट्रांग हृदय की मालकिन है, हृदय को भी लेके कोई खास समस्याएं नहीं है, कोई खास दिक्कत वाली बात नहीं है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करती है। बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा, तो भाग्य का साथ और विकास, भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त, गजब का ये स्क्वायर, क्या बात है। छत्तीस के बाद प्रॉपर्टी का सुख, बुध पे ये आप फिंगर, ये आपके समझदारी के लूप के साथ साथ बेसिक नॉलेज, सामाजिक ज्ञान बहुत अधिक होता है आप में। सूर्य रेखा बेहतरीन है, यहाँ से भी दिख रही है, बहुत ज़बरदस्त। एक कमाल की आपकी दिख रही है भाग्य रेखा, यहाँ पर ट्रायंगल है, क्या बात है, बेहतरीन। कुछ यात्राओं के योग जीवन पर बने हैं, इस केस में यात्राएं बनी रहती हैं। चंद्रमा बढ़िया है, पैसे की फ्लो जीवन पर अच्छी रहेगी, समझदार है। थोड़ी बुद्ध रेखा टूटी, हल्की फुल्की स्वास्थ्य की समस्याएं होती हैं। बुद्ध पे खड़ी रेखा, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, अच्छे परिवार से ताल्लुकात रखने के साथ साथ जीवन पर आगे बढ़ने के लिए सर्वदा हमेशा समर्पित रहती है। यहाँ से दिख रहा है मुझे एक गजब का आपका ट्रायंगल साइन, इस प्रकार का ट्रायंगल साइन हो तो जीवन पर तरक्की और प्रगति तय है। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक है। अगर किसी व्यक्ति का मंगल प्रबल हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत साहसी होते हैं, बहुत एनर्जेटिक होते हैं, पराक्रमी होते हैं, समर्पित होते हैं, जीवन पर आगे बढ़ने के लिए हमेशा ही प्रयासरत रहते हैं। तो यहाँ पर से ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।